Brothers and sisters of BodhisattvaPCS, मैं हूं आपका होस्ट एंड दोस्त अमरेंद्र तिवारी। आज के एसे की क्लास वन में हम देखेंगे कि एसे कितने प्रकार का होता है, एसे जनरली होता क्या है और इसके कितने प्रकार होते हैं, एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से कौन-कौन से प्रकार जो है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एज you know कि ये BPSC के द्वारा 68 BPSC mains के लिए जीएस का थर्ड पेपर इंट्रोड्यूस किया जा चुका है, जो कि 300 मार्क्स का होगा और ये टोटली डिवोटेड है एसे के लिए, ठीक है। तो एसे जो है काफ़ी ज़्यादा डिसाइसिव रोल निभाने वाला है आपके सिलेक्शन में, तो आपको अभी से इसका प्रिपरेशन शुरू कर देना चाहिए। देखिए, एक वेल एडुकेटेड व्यक्ति से ये आशा करी जाती है कि उसके पास जो है थियोरेटिकल नॉलेज खूब बढ़िया हो और उस थियोरेटिकल नॉलेज का जब आवश्यकता पड़े तो अपनी इमेजिनेटिव जो भी उसके पास पावर है, क्रिएटिविटी है, यूज करते हुए 100% जो है उसका प्रैक्टिकल रिजल्ट दे। My dear friend, ऐसे भी कुछ इसी तरीके के कंसेप्ट पे बिल्डअप है। इसमें हम ऐसे के जो प्रकार देखेंगे उसमें पता चल जाएगा उन प्रकार को पढ़ने के बाद कि पार्टिकुलर फील्ड के ऐसे में आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। जब ये इन थियरी आपको पता होगा तो ऐसे को यदि पहचान पाओ, पहचान, पहचान लोगे कि ये पार्टिकुलर फील्ड का ऐसे है, तो उसमें आपको खुद ब खुद थियरी के द्वारा जब आपके ये नॉलेज है कि ये नहीं करना है या ये करना है, तो आप आराम से जो है एक डेढ़ महीने के प्रैक्टिस में आप महारत हासिल कर लोगे my dear friend, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, यदि आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन जरूर दबा देना ताकि कोई भी लेटेस्ट नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच सके। और देखिए, इस वीडियो लेक्चर का 500 लाइक्स जो है मैं टारगेट रखा हूं। यदि 500 लाइक आपने इसका पहुंचा दिया, आप, आपको पसंद आया, आप अधिक लोगों तक शेयर किए, तो इसका दूसरा क्लास भी आएगा और हर एक क्लास में कुछ नया सीखने को मिलेगा। और आने वाले कुछ समय के बाद, 2-3 क्लासों के बाद जो है मैं टॉपिक प्रोवाइड कराना शुरू कर दूंगा एसे के लिए, ठीक है। और पूरा एक्सप्लेन करके बताऊंगा किसी भी टॉपिक को। तो I hope कि यदि आपको पसंद आए वीडियो तो उन लोगों के साथ शेयर करना और लाइक करना वीडियो को, ठीक है। देखिए, स्टीफन किंग का एक कथन है, I write to find what I think. यदि मुझे जानना होता है कि मैं क्या सोचता हूं तो मैं लिखता हूं, ठीक है। तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपकी लेखनी जो होती है, आप जो लिखते हो वो आपके सोच को, आपके एजुकेशन को, आपके थॉट प्रोसेस को जो है प्रदर्शित करता है। ये फिलॉसफी है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है साइंटिफिक रूप से। आगे स्पष्ट हो जाएंगी सारी चीज़ें जब आप एग्जाम्पल देखोगे ऐसे का, तो इसको ध्यान में रखना। एसे क्या होता है? नॉर्मल सवाल ये आता है किसी भी व्यक्ति के मन में कि एसे होता क्या है। देखिए, एसे का कोई एग्जैक्ट डेफिनेशन नहीं है। डेफिनेशन क्या होता है? डेफिनेशन किसी भी, अम, मतलब पार्टिकुलर वस्तु को या किसी भी तथ्य को या किसी भी सब्जेक्ट को कुछ शब्दों के सेट में बांधने की कोशिश करी जाती है। क्योंकि ऐसे यहाँ पे इमेजिन पे भी बेस्ट होता है आ, मतलब बेस्ट है तो आप इसको इमेजिनेशन को बाउंड तो नहीं कर सकते हो ना। इमेजिनेशन का sky is the limit infinity is the limit कुछ भी सोच सकता है व्यक्ति ठीक है? तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है कि जनरली आप एस्से के बारे में जानो। एल्डस हक्सले जो है प्रख्यात ब्रिटिश एशियर रह चुके हैं लेखक रह चुके हैं उनका कहना है the essay is a literary device for saying almost everything about almost anything. किसी भी चीज़ के बारे में लगभग सब कुछ कहना ही एस्से है एल्डस हक्सले का कथन है। और यह यह मतलब एग्जैक्ट बताता है ऐसे किस तरीके का होना चाहिए। ठीक है? मान लीजिए आप एजुकेशन के बारे बारे में लिख रहे हो importance of western education in Bihar तो आपको सब कुछ लिखना है मतलब इसमें एंशियंट बिहार का भी एजुकेशनल स्टेटस लिखना है मिडावल बिहार का, फिर अंततोगत्वा जो अंग्रेज़ों का आगमन होता है, जो कॉलोनियल एरा होता है, उसमें बिहार में क्या एजुकेशन का स्टैंडर्ड रहा, जब वेस्टर्न एजुकेशन का इंट्रो मतलब वेस्टर्न एजुकेशन इंट्रोड्यूस हुआ बिहार के एजुकेशन सिस्टम में तो क्या क्या परिवर्तन हुए और कंटेम्प्रेरी बिहार में क्या स्टेटस है। तो ओवरऑल पूरा आपने कमेंट्री कर दिया इत, मतलब प्राचीन से लेके कंटेम्प्रेरी बिहार में वेस्टर्न एजुकेशन का या एजुकेशन का महत्व ठीक है? तो ऐसे यही है कि किसी भी चीज़ के बारे में सब कुछ लिखना। अगर नॉर्मली ये पॉइंट मतलब पहली नज़र में देखते हैं तो ऐसे को दो तरीक़ों से बांट सकते हैं, कुछ फॉर्मल ऐसे होते हैं, कुछ इनफॉर्मल ऐसे होते हैं। फॉर्मल एसे में जहां आप मतलब सीरियसनेस देखा जाता है किसी भी टॉपिक से रिलेटेड, यहाँ पे आपका इमेजिनेशन और खुद का जो थॉट प्रोसेस होता है वो ज़्यादा काम नहीं करता। यहाँ पे आपको डिग्निटी और लॉजिक का पूरा ध्यान रखना होता है। कोई भी चीज़ आप कह रहे हो उसके लिए एविडेंस देना होता है थ्रू मतलब किसी रेपुटेड ऑर्गेनाइजेशन के रिपोर्ट के अनुसार, डेटा के अनुसार, चाहे वो सरकारी हो या प्राइवेट हो। वहीं इनफॉर्मल एसे की बात करें तो ये सेल्फ रिलेवेशन, इंडिविजुअल टेस्ट और एक्सपीरियंस वगैरह पे बेस्ड होता है। जैसे आपको आपसे कोई पूछ दे जब पहली बार आप मतलब नॉर्मली कि पहली बार जब आप दारू पिए तो आपका एक्सपीरियंस, मैं जोक सपाट, दारू नहीं पीना है, बिहार में बैन है, पियोगे तो पकड़े जाओगे। तो ये होता क्या है, तो इसमें आपका सेल्फ का मतलब जो एक्सपीरियंस रहा ना कि जब आप पहली बार हवाई जहाज़ पे चढ़े तो आपका क्या एक्सपीरियंस रहा, ठीक है। तो इसमें सेल्फ रिलेवेशन आएगा, आपका इंडिविजुअल टेस्ट आएगा, इसे इनफॉर्मल एसे बोलते हैं। देखिए मैं बताना चाहूँगा कि हमारा 68 BPSC का टेस्ट सीरीज चल रहा है जो कि मात्र सिक्स डबल नाइन में है। इसके साथ जो है एक साल का free Bihar current affairs plus जो ट्रेडिशनल करंट अफेयर्स होता है आपको मिलेगा। ज्वाइन करने के लिए ये हमारा नंबर है अंठानवे दस तिरसठ अट्ठासी जीरो पाँच या संतानवे एक सौ सत्तर अंठावन आठ सौ पाँच। इस पर आप कॉल करके ज्वाइन कर सकते हो और इसका लाभ उठा सकते हो। देखिए आप हिंदी मीडियम वाले परेशान मत होना क्योंकि मैं इंग्लिश में टाइप कर दिया हूँ और हिंदी में जो है एक्सप्लेन कर दूंगा, क्योंकि बोथ एस्पिरेंट जो हैं बोथ मीडियम के जो सबको इक्वली लाभ मिले।
यदि पार्टिकुलर टाइप के ऐसे देखें जो कि एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको पता होगा कि यूपीएससी में एसे का पेपर पूछा जाता है, पहला पेपर ही यही होता है। उसके बाद यूपी PCS भी, यूपी PCS या यूपीएससी दोनों में पूछे जाते हैं, या अदर स्टेट PCS जिसमें भी आप ऐसे पूछे जाते हैं सबको यदि आप खंगालोगे तो देखोगे कि तीन तरीके के ही ऐसे नॉर्मली पूछे जाते हैं, ठीक है। होता क्या है कि इसमें जब आपको पता चल जाए कि ये पार्टिकुलर फील्ड का एसे है और इसमें क्या करना है और क्या नहीं करना है, तो उस एसे को आप आराम से लिखोगे और गलतियां होने के कम चांसेस रहेंगे। तो पहला एसे है नैरेटिव एसे, जो कि अपने शब्दों से ही बयां करता है कि यह एक कहानी टाइप का एसे होगा। इसमें आपकी क्रिएटिविटी और इमेजिनेशन का काफ़ी ज़्यादा महत्व होने वाला है। जैसे एग्जाम्पल दें, हीरोइज्म टैक्स ब्रैबरी। हीरोइज्म जो है आपका मतलब ब्रेवरी मांगता है। When life gets too boring it's always good to get out of your comfort zone. यदि लाइफ आपको लगता है कि आपकी लाइफ काफ़ी ज़्यादा बोर हो चुकी है तो आप जो है अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलो। ये काफ़ी ज़्यादा रोमांटिक और काफ़ी ज़्यादा जो है ये रोमांचित हो रोमांटिक हो जाएगी और काफ़ी ज़्यादा जो है एक्साइटिंग हो जाएगी, ठीक है। तो इस तरीके के टॉपिक को आप क्या लिखोगे, आपको पता है ऑब्वियस इस टॉपिक को पढ़ के किसी एक पार्टिकुलर बुक में किसी एक थियरी को पढ़ के आप ऐसे टॉपिक लिख ही नहीं सकते हो। इसमें ऑब्वियस आपको कहानी लिखनी होगी, अब ऑब्वियस आपको एग्जाम्पल देना होगा, ऑब्वियस आपको इमेजिनेशन और क्रिएटिविटी का यूज करना होगा। तो इस तरीके के ऐसे जो हैं नैरेटिव होते हैं, ऐसे पूछे जाते हैं कभी-कभी। दूसरा है एक्सपोजिटरी एसे, that means व्याख्यात्मक एसे, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और एग्जामिनेशन में चाहे यूपीएससी की बात करें, यूपीपीसीएस की बात करें, अब बी या BPSC की बात करें, इसी वाले सेक्शन से जो है एसे डालने वाला है, एसे डाले जाते हैं ऑब्वियस। इसमें क्या होता है, ऑफ्टन अवॉइड इमोशन और ओपिनियन। हमेशा आपको इसमें जो है आपके इमोशन और ओपिनियन का कोई ज़्यादा महत्व नहीं रह जाता है। Instead focus on factual information required, investigate an idea, evaluate evidence, expound on the idea. जो भी आइडिया है, जो भी आप तथ्य लिख रहे हो ना, उसके लिए आप एविडेंस दोगे, चाहे वो आ, मतलब इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन का हो, अपने कंट्री के ऑर्गेनाइजेशन का हो, सरकारी हो, प्राइवेट हो, सब एविडेंस और तथ्यों के थ्रू जो कुछ भी लिख रहे हो आप उसको वेरीफाई करने की कोशिश करोगे। Let's say अब एक्सपोजिटरी एसे के भी कई सारे टाइप होते हैं। जैसे मान लीजिए एक सोशल सोशल सेक्टर में पूछ दिया कि unemployment is a social problem in Bihar, कि बिहार में जो बेरोजगारी है वो एक सामाजिक मुद्दा है, तो आप इसको वेरीफाई करना पड़ेगा, ठीक है। इसमें आपकी इमेजिनेशन और सेल्फ का ओपिनियन काम नहीं करने वाला है, ठीक है। आप डालोगे तो वो नंबर डिडक्ट होने वाला है। तो देखिए, जब आप ऐसे के प्रकार जान रहे हो, आप जब थियरी जान रहे हो, आपको पता चल गया कि ये एक्सपोजिटरी एसे है सोशल सेक्टर का, तो आपको पता चल जाएगा कि इसमें आपका इमेजिनेशन और खुद का ओपिनियन नहीं डालना है, केवल फैक्ट्स एंड फिगर्स डालना है, ठीक है। तो आपको ऐसे लिखना चाहिए। Positive and negative effects of social media, जब ऐसे टॉपिक लिखोगे तो आप पॉजिटिव और निगेटिव साइड दिखाओगे, तो उसमें क्या करोगे, पॉजिटिव साइड दिखाने के लिए आप जो है उसका ये बताओगे कि आ, सोशल मीडिया के थ्रू हम किसी भी समाचार को देश विदेश में बैठे बड़ी आराम से मतलब सुन सकते हैं, समझ सकते हैं। कोई भी व्यक्ति जो कुछ भी सोच रहा है उसको सोशल मीडिया के माध्यम से जो है व्यक्त कर सकता है। सोशल मीडिया ने क्या क्या चेंजेज करे, किस तरीके के रिवोल्यूशन लाए, तो ये सारी चीज़ें आप एग्जाम्पल के थ्रू जो आप लिख बोल रहे हो उसको एग्जाम्पल दे दे के समझा सकते हो। दूसरा ये एथिकल डिलेमा से भी आता है, जैसे मान लीजिए कोई कहे the scandal of Bihari politician. अभी देखिए इस तरीके के एसे में देखिए एक मैं यहाँ पे बताना चाहूँगा इस टॉपिक को एक्सप्लेन करने से पहले कि आप वेल एडुकेटेड होना तो आप बीच का रास्ता अपनाओ, आपको रेडिकल होना नहीं है, ना ही लेफ्टिस्ट बनना है ना ही राइटिस्ट बनना है, ठीक है। इस चीज़ को आप ध्यान में रखना। बहुत बच्चे होते हैं कि रूलिंग पार्टी को सपोर्ट करेंगे, बहुत बच्चे होते हैं कि आप जो विपक्ष पार्टी है उसको सपोर्ट करेंगे। भैया आप इन दोनों के अंडर, मान लीजिए आज रूलिंग पार्टी है कल विपक्ष में जाएगी, आ, कल आज जो विपक्ष पार्टी है कल रूलिंग में आएगी, तो आप किसी एक पार्टिकुलर पार्टी को सपोर्ट कर रहे हो तो उसका दुश्मन बनने की क्या आवश्यकता है। आप तो भैया ब्यूरोक्रेट बनने वाले हो ना, दोनों पार्टी के अंडर आपको काम करना है, सर्विस देनी है, तो हमेशा जो है बीच का रास्ता अपनाओ। और इस तरीके के टॉपिक में आपको जो है रेडिकल नहीं होना है, पार्टिकुलर व्यक्ति का नाम नहीं लेना है, लेकिन पार्टी वगैरह का नाम ले सकते हो, बचो पार्टिकुलर व्यक्ति का नाम लेने से, ठीक है। जैसे हिस्ट्री और पॉलिटी एक्सपोजिटरी एसे का एक पार्ट है, इसमें भी पूछता है caste and politics in contemporary Bihar, यदि पूछते तो आपको इसको देखना होगा। उस तरीके से जैसे साइंस एंड टेक्नोलॉजी से रिलेटेड पूछते, साइंस is बून और बेन, फाइव जी टेक्नोलॉजी से पूछते, तो ये सब एक्सपोजिटरी एसे का, that means व्याख्यात्मक एसे का हिस्सा है। इसमें आपको एविडेंस देना है, तथ्य देना है, रिपोर्ट देना है, और उसका जैसे साइंस का लाभ और हानि के बारे में पूछ रहा है तो ये सारी चीज़ें आपको बतानी है कि क्या क्या लाभ हुए हैं और क्या क्या हानि हुई है। और रिलीजियस एंड फिलोसफी ऐसे फिलोसफी वाले एसे भी इसी सेगमेंट में आते हैं। Does morality depends on religion, तो आपको इसमें जो है एक्सप्लेन करना है through examples, through evidence, through facts, through figure, ठीक है। फिर एजुकेशन से रिलेटेड पूछते तो role and importance of western education in Bihar, तो आपको सारी चीज़ें जो है आ, यही आपको पता चल गया कि ये एक्सपोजिटरी एसे है, व्याख्यात्मक एसे है, तो इसमें केवल फैक्चुअल फैक्ट्स एंड फिगर ही काम आने वाले हैं, एविडेंस रिपोर्ट्स ही काम आने वाले हैं, ना कि आपके इमेजिनेशन। तीसरा जो है आर्गुमेंटेटिव एसे है। जनरली इसमें कोई ज़रूरी नहीं है, लेकिन जनरली क्वेश्चन टाइप का इसमें टॉपिक होता है, इस जिसमें इसमें भी एविडेंस और फैक्ट्स जो है, जो कुछ भी आप क्लेम कर रहे हो उसको प्रूव करने के लिए देना होता है। जैसे is there a fake news problem, यदि कोई पूछे कि क्या फेक न्यूज़ प्रॉब्लम है, इस पर ऐसे लिखना है, तो आप कैसे इसको साबित करोगे कि मान लीजिए आपने एक स्टैंड ले लिया, आपने क्लेम कर दिया कि हाँ फेक न्यूज़ प्रॉब्लम है, तो इसको आप कैसे साबित करोगे? आप अपने एविडेंस के साथ, फैक्ट्स के साथ जो है सपोर्ट करना होगा, ठीक है।
Is health care a fundamental human right? क्या हेल्थ केयर जो है एक फंडामेंटल ह्यूमन राइट है? यदि हाँ आप कहते हो तो इसको मतलब आप अपने फैक्ट्स एंड फिगर के साथ जो है अपने क्लेम को एविडेंस करो, मतलब इसको प्रूफ दो। Social media bring us together and pulls us apart. Social media जो है साथ में लाती है और लोगों के बीच विभेद का कारण भी बनी है। तो ये सारी चीज़ें यदि आपको एक्सप्लेन करना हो तो इसमें भी आपको इमेजिनेशन नहीं, एविडेंस, फैक्ट्स और फिगर की आवश्यकता होती है। ठीक है, तो हमने देखा तीन तरीके के एसे जो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं और आपको एग्जाम्पल देके ही पता चल गया होगा कि exam में यही एसे पूछे जाते हैं। पहला है आर्गुमेंटेटिव एसे, तीसरा मानिए, दूसरा है एक्सपोजिटरी एसे, व्याख्यात्मक एसे, और तीसरा है नैरेटिव एसे। आजकल नैरेटिव एसे भी पूछे जा, आ, पूछे जा रहे हैं। तो ये सारे तीन प्रकार जो हैं वो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं। और I hope कि मैं जो चीज़ें भी कन्वे करना चाहता था ना, आप तक बड़ी आसानी से पहुंच गया। और यदि आपको ये पता चल गया कि ये फलाना टाइप का एसे है, इसमें ये गलतियां नहीं करनी है, ये ये चीज़ें ही, जैसे आर्गुमेंटेटिव एसे पूछ दे is there fake news problem, तो आपको पता है कि यहाँ पे क्रिएटिविटी नहीं डालनी है भैया, अपना ओपिनियन मत डालिएगा, ठीक है। यहाँ पे केवल फैक्ट्स एंड जो भी आप क्लेम करते हो कि यदि प्रॉब्लम है तो इसको फैक्ट्स एंड फिगर के थ्रू दर्शाओ। मैं तो फैक्ट्स एंड फिगर मैं बार बार कह रहा हूँ, तो इसे परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। आपको बस जो एग्जाम्पल है ना, जो रियलिस्टिक एग्जाम्पल है, जो आप न्यूज़पेपर में पढ़ते हो, किसी ऑर्गेनाइजेशन का रिपोर्ट पढ़ते हो, चाहे वो इंटरनेशनली इंपॉर्टेंट हो, चाहे वो इंडिया का हो, या मतलब किसी भी तरीके का ऑर्गेनाइजेशन हो, तो उसका जो है आप एविडेंस दो, फैक्ट्स दो, फिगर दो और अपने क्लेम को वेरीफाई करो, ठीक है। और देखिए, before starting the essay preparation I would like to suggest to read one book that is very important और जनरली यूपीएससी के स्टूडेंट्स के द्वारा पढ़ा जाता है। यह लेक्सिकन है, लेक्सिकन मैं नीचे जो है उसका मतलब लिंक भी डाल दूंगा, आप उसको देख लेना। यहाँ से खरीद के इस बुक को हिंदी और इंग्लिश दोनों में आता है। क्रॉनिकल प्रकाशन का है, क्रॉनिकल की जो मैगजीन आती है, यहाँ से आप सीखो कि इथिक्स एंड इंटीग्रिटी क्या होती है, थॉट प्रोसेस क्या होता है। यहाँ से जब आप पढ़ोगे ना तो आपकी पर्सनालिटी डेवलपमेंट होगी। और मुझे लगता है कि उस बुक को आप डेली पढ़ो एक एक घंटा, तो जो कुछ भी आप उसमें फैक्ट्स एंड फिगर देखोगे वो काफ़ी आपकी बौद्धिक क्षमता को बढ़ाएगी। और जब बौद्धिक क्षमता बढ़ेगी तो ऑब्वियस किसी भी टॉपिक को पढ़ने का नज़रिया, सोचने का नज़रिया आपका बदल जाएगा और आपको काफ़ी ज़्यादा वो काम देने वाला है my dear friend, ठीक है। I hope कि मैं जो चीज़ें भी कन्वे किया आप तक बड़ी आसानी से पहुंचा, आपने अंत तक मुझे धैर्य के साथ सुना अपने जीवन में वैल्यू एडिशन करने के लिए। I hope कि मेरे तथ्य और मेरे जो भी फैक्ट्स एंड फिगर, जो भी कंसेप्ट मैं आपको प्रोवाइड कराया, आपके जीवन में वैल्यू एडिशन करे, आपके प्रिपरेशन को ईज आउट करे। इस आशा के साथ हम फिर मिलेंगे।